हेई यो बोईज और वेलकम तो दे चैनल गाईज आज फिर से एक बार हम लोग खेल रहे हैं दालन फोर्डेड ओल्ड वाउंड्स और आज है पार्ट नमबर फाइब तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं ओके तो अगर आपने पिछला वाला एपिसोड देखा होगा तो आप लेगों को पता होगा कि हम थोड़ा सा इधर उदर एक्स्प्लोर करके आये हैं और हमारे पास थोड़ा सा सामान इखटा हुआ है लेकिन अभी तक सारा सामान इखटा नहीं हुआ है जिससे हम आग जला सक सबसे पहले हमको इस तरफ जो यह आरो दिख रहा है यहां पर जाना पड़ेगा ताकि हम थोड़ा और असामान इखटा कर सके जो कि हमने देखा था पिछली बार तो यहां पर हाँ बिल्कुल यहां पर देखेंगे तो यहां पर नीचे काफी सारा सामान पड़ा हुआ है ज यह फिर से इंटराक्ट कर दिया शायद मैंने गलती से कोई बात नहीं ओके तो हमारे पास रसी है इस बार इसका इस्तमाल करते हैं अरे भाई क्या हो गया यहां पर यह इस्तमाल क्यों नहीं हो पा रहा है एक और बार ट्राय करते हैं ओके चलो भाई यहां पर इस्तमाल कर हमने now I can take the rope and climb down okay good job अच्छा सही है अभी अपन नीचे जा सकते हैं तो चलते हैं नीचे और देखते हैं कि भाई इस सब समान में से क्या हमारे काम आ सकता है अरे गलत दिशा में क्यों चले जाता है यार यह हमेशा कोई बात नहीं मानता थीक कोई बात नहीं इस बार तो माने गा चलो बेटा नीचे जाओ यार देखो फिर वहां चला गया इस गेम के कंट्रोल स्थोड़े से ऐसी है कि आप लोगों को थोड़ा क्लिक करने में मुश्किल हो सकती है लेकिन कोई बात नहीं हो जाता है अपने आ और बार ट्राय करते हैं चलो भाईयान नीचे ओके आखिर कार भाई ये नीचे चला गएंने तो आज बेज़ उनली ओके तो यहां पर क्या चीजेए हैं पहले हम देख लेे हैं उक दो चीजे पहले तो तो तो।ब यहां पर यह वोड का रखा हुआ है बॉटल ओफ वोड का माई डैड्स फेवरेट अच्छा तो इसको उठाते हैं मेरे खाल से इसमें थोड़ा बहुत वोड का वगरे बाकी हो तो इसको हम शायद जलाने के लिए कई इस्तमाल कर सकते हैं ऐसा मुझें लगता है अपर देखते हैं कर क्या सकते पहले अंदाजे से यह बैरिस का इस्तमाल करके देखते हैं यहाँ पर रखते हैं देखते हैं शायद वो चिडिया इससे मतलब यह चक्मा दे जाए उसको काम कर गया शायद ठीक है तो अभी हम उसके पिंजरे में थोड़ा हाता पाही कर सकते हैं तो अगर मेरा यह दोस्त आगे चलने की अनुमति दे मुझे तो थोड़ा सा हम चल सकते हैं कितना स्लो चलता है भाई यह प्लेयर मेरे को मैं तंग आ गया हूँ भाई मतलब सज बता है रहो ठीक है यहाँ पे से यह मैक पी नेस्ट वगए था पिशली बार लेकिन आर यहाँ स कुछ है तो नहीं एक अच्छा हाँ यार में को याद है यह गुफा के अंदर से हमको शायद लकड़ी वकड़ी मिलती है हाँ यहाँ पे देखो यह लकड़ी रखी हुई है यहां से हम एक उठा लेंगे तो हमारे शायद काम बन जाएगा मैं आप लोगों को दिखाता आप लोगों को समझने आ रहा होगा ठीक है चलो वापीस बाहर चलते हैं यहां से मैंने एक लकड़ी उठा लिये और अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसका कमार यह रही लकड़ी और इससे हम यह बर्ड के नेस्ट को थोड़ा सा ऐसा यह करेंगे पोक करेंगे अग जलाने के काम आ सकता है तो अभी हमको थोड़ा सा देख लेना चाहिए हमारी डाइरी में कि हमारे पास क्या क्या चीज़े यह फायर वूड्स मेरे ख्याल से हमारे पास नहीं है और यह एक्सलरेटर का भी आता पता नहीं यह टिंडर मतलब वो पता है अचली लकडिया है जो कि अंदर पड़ी हुई है और एंबर भी एंबर का भी पता नहीं देखते हैं ओके बर्ड वाला काम हो गया है यहां से रैगडॉल तो उठा ली थी बोट का तो ठीक है हो गया तक काम ओके यहां तक ही लिखा हुआ है यहां पर तो फिलाल हमारे लिस स्धिया थी लिखते आपजसे। झाल